राधे राधे, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी का Radhe Krishna bhakti में। वैशाख बहुत ही ज़्यादा पावन, पवित्र और फलकारी महीना है। इस महीने में की गई कोई भी इच्छाएँ पूरी होती है। इस महीने में स्नान, दान एवं पूजा पाठ करते हैं तो उससे हमारे ये लोक और परलोक दोनों सुधर जाते हैं। आज इस वीडियो में मैं आपको वैशाख स्नान की कहानी सुनाऊंगी। इस कहानी से हमें पता चलता है कि वैशाख स्नान का कितना अधिक फल है। एक समय की बात है, किसी गांव में एक लकड़हारा अपनी पत्नी के साथ रहता था। रोज जंगल से लकड़ी काट कर लाता और लकड़ियों के गट्ठर को बेचकर पेट भरता था। वैशाख का महीना आया, सब गांव के लोग वैशाख स्नान करने लगे तो उस लकड़हारे की पत्नी ने भी वैशाख स्नान का सोचा और रोज वैशाख स्नान करने लगी। पति रोज लकड़ी का गट्ठर लाता तो वो उसमें से एक लकड़ी निकाल लेती और अलग रख देती। वह रोज वैशाख नहाकर आती, उसके बाद आंवला, पीपल और बड़की सबकी पूजा करती, कथा सुनती। ऐसा करते करते vaishakh mass पूरा हो गया। पत्नी ने पूरे महीने रोज बचाई हुई एक एक लकड़ी का गट्ठर बनाया और भगवान श्री नारायण का नाम लिया और उस गट्ठर को बेचने गांव में चली गई। भगवान श्री हरि नारायण की कृपा से वो लकड़ियों का गट्ठर चंदन का हो गया। जब वह राजा के महल से गुजर रही थी तो उन लकड़ियों की खुशबू पूरे महल में फैल गई। राजा को जैसे ही खुशबू आई, वह द्वारपालों से पूछा कि ये चंदन की लकड़ियों की खुशबू कहाँ से आ रही है? द्वारपाल बोले, महाराज, एक औरत चंदन की लकड़ियों का गट्ठर बेच रही है जिसमें से ये खुशबू आ रही है। राजा ने उनसे कहा, उसे महल में ले आओ। चंदन की लकड़ियों का गट्ठर देखकर राजा ने पूछा, इसकी क्या कीमत है? तब वो औरत बोली, जितना आप देना चाहे मुझे दे दे, मुझे तो पांच ब्राह्मण जिमाने हैं, उन्हें जिमाने के लिए जितना सामान चाहिए मुझे बस वही चाहिए। राजा ने पांच ब्राह्मणों को जिमाने लायक सामान देकर उसे घर भेज दिया। उस लकड़हारे की पत्नी ने पांचों ब्राह्मणों को भोजन कराया। भोजन करा के उन्हें दक्षिणा दी और ब्राह्मणों से आशीर्वाद लिया। इधर पति का लकड़ियों का गट्ठर उस दिन नहीं बिका और उसको घर आने में देर हो गई। उधर ब्राह्मण और भगवान नारायण के आशीर्वाद से उसकी झोपड़ी महल में बदल गई। रसोई में छप्पन पकवान तैयार हो गए। पति जब वापस आया तो उसने झोपड़ी की जगह महल देखा। उसे देखकर उसकी पत्नी उसके पास आई और भगवान नारायण की कृपा की सारी बात उसने अपने पति को बता दी। दोनों पति पत्नी ने साथ में भोजन किया और उस महल में सुखपूर्वक रहने लगे। हे नारायण भगवान, जैसे आपने उन पति पत्नी के भंडार भरे, उन पे कृपा दृष्टि की, वैसे ही इस कहानी को कहते, सुनते और हुंकार भरते सभी के भंडार भरना और सभी पे अपनी कृपा बनाए रखना।
जय श्री हरि नारायण। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।